बिसमिल्ला रह्मान रहीम असलाम अलेकुम डियर विवर्स वेलकम टॉक्म टॉक्म टॉक्टिक है किस सरी के से हम स्टर्ट कर सकते हैं बाइनरी ट्री विद एलप ओफ पोस्ट अर्डर एंड इन-डर ट्रेवर्सल्स ओके जी उससे पहले अगर प्री ओर्डर, इन-डर, और प्राटर का पता होना चाहिएं प्रीएस वीडियो या। आपकी चाहिए वाहाँ से भी आप देख सकते हैं और after that, अगर post order हमारे सामने है, ठीक है, हम उसे किस तरीके से tree generate कर सकते हैं, वो भी देख लेते हैं, इससे पहले हमने pre order के through किया था, अब हम post order के through कर रहे हैं, चले, post order और in order, यह दो हमारे पास सामने sequences है, ओके, चले हम देखते हैं, starting from the root node, वो हमें कहां से पता लग सकती है, क्या in order traversal से पता लग सकती है, नहीं, in order traversal में तो root node कहीं बिल्कुल center में होती है, और अगर हम चेक करें post order में, तो हमें पता होता है कि हमारे पास root node हमेशे कहा right side पे, क्योंकि इसका sequence हमारे पास होता है left, right and then root, so हम start करेंगे post order को traverse करना from right to left, यसे 2, 3, 9 and so on, right to left हम search करना शुरू करेंगे इसको, okay, इसका मतर सबसे पहले तो 2 को हम read करेंगे, और 2 सबसे पहले हमने construct कर दिया tree में, okay, that's the root node, और अब check करेंगे इसका left child और right child कौन से वा करेंगे, कहां पे in order traversal में आके, in order traversal में आके check करें, 2 की position, यह highlight की में read कर में, such as 6, 4, 1, 5, 8, okay, वो आपके पास left child बन जाएंगे, और after that, right child पे आपके पास कौन कौन सी values आ सकती है, 7, 3 and 9, अब नेक्स आते हैं left subtree की तरफ, अब अगर left subtree में देखें, अब हम देखते हैं इसमें से, इन सारी values में से, हम subtree के लिए root node कौन सी वाली को select करेंगे, वो हम select करेंगे कहां से, again, post order traversal से, चलें, post order traversal में आके, searching from the right to left, check करें, 6, 4, 1, 5, 8, इन में से, सबसे पहले value कौन सी आ रही है, then we have a 4, okay, अगर 4 value आ रही है, तो 4 कौन ने देखा, इसको construct कर लिए, tree म may be as a node, और after that, 4 के check करेंगे, left और right child कों से होने से, वो कहां से बता लगेगा, in order traversal से, अब in order traversal में आके, 4 की position को check करें, अब 4 की जो position है, उसके left और right चेक करेंगे, 4 का left बन रहे है, 6, okay, left child 6 आ गया, और right बन रहे है, 1, 5, and 8, तो right child किसके बना लिए, हमने 1, 5, and 8 को फिला जाले, ओके जी, अब 1, 5, and 8 में से चेक करते हैं, इन में से पहले हम किसको read करेंगे, suppose again, आएं किसकी तरफ, post order traversal में, पहले क्या आ रहे है, that is 5, okay, 5 को construct करवाया, node construct होगी, after that इसका left और right चेक करेंगे, कहां पे आके, in order traversal में आके, अब in order traversal में, जरा चेक करें, हमारे प और right पे आ रहा है, 8, okay, तो left child किसको बना लिया, 1 को, और right child हमने किसको बना लिया, 8 को, okay, चले, left subtree तो मारा होगा, complete, अब जरा आएं, right subtree में, वहां कौन सी values बढ़ी होई हैं, हमारे पास, root जो 2 थी, उसका right child, हमने right side पे हमने क्या लिका, 7, 3, and 9, okay, 7, 3, and 9, इन में से हम root node हम किसको बनाएंगे for the further subtree, okay, check करते हैं, post order में सबसे पहले क्या आ रहा है, 7, 3, and 9, that is 3, okay, और अब हमने जब इसका node construct कर ली, ठीक है, tree में भी node construct होगी, and after that, अब हमारे इसका left और right child की तरफ, left और right child कहां से पता लगेंगे, again, in order traversal से, और अगर in order traversal की तरफ आते हैं, then check करें, left side पर क्या पढ़ा हुए 3 के, left पर पढ़ा हुए 7, okay, left side हमने किसको construct कर लिया, 7 को, और right पर क्या पढ़ा हुए, 9, और इसके right पर आके हमने 9 को construct कर लिया, okay, तो यह बड़ा easy way था, और quick way था, किस तरीके से अगर post order traversal और in order traversal आपके सामने हो, उससे हम binary tree किस तरी कर सकते हैं, hope you like it, thank you so much.